हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को पता है, SSC GD भर्ती 2024 के फिजिकल की रिगार्डिंग नोटिस जारी हो चुका है, जिसके अंदर आप सभी को बता दिया गया है कि आपका जो फिजिकल है वो 23 सितंबर से स्टार्ट होने वाला है। इसके साथ साथ आपका फिजिकल, मेडिकल, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तीनों प्रोसेस एक साथ होगी और ये प्रोसेस 23 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ऐसे में बहुत सारे कैंडिडेट का एक सवाल बन रहा है कि सर अब जो कट ऑफ है वो ज्यादा जाएगी या कम जाएगी, क्या कट ऑफ के अंदर हमारे को फर्क देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूं। वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और बात करते हैं SSC GD भर्ती 2024 की कट ऑफ के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपने ये नोटिस तो देख ही लिया होगा, ठीक है। इस नोटिस के अंदर मैंने सुबह एक वीडियो बनाकर सारी डिटेल आप सभी को बता दी है। इस नोटिस के अंदर 11 पॉइंट बताए गए हैं, जिसके अंदर आपकी भर्ती की पूरी प्रोसेस समझाई गई है कि जैसे कब से आपका फिजिकल होगा, कब से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, कब से मतलब फिजिकल, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल, ये तीनों प्रोसेस साथ होगी और इसमें उनचालीस दिन का आपको समय लगने वाला है, ठीक है। इसके बाद में आपका फाइनल रिजल्ट कब तक जारी होगा, यहां पर आप देख सकते हैं, ये सारी डिटेल आप सभी को बता दी गई है। तो अब यहां पर यह नोटिस आने के बाद में बस आपका यही सवाल बन रहा है कि सर कट ऑफ में क्या फर्क देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जो आपका SSC GD भर्ती है इसका जो पीएसटी कट ऑफ है वो आपको बहुत ज्यादा देखने को मिला था, ठीक है। अब हो सकता है ये पीएसटी कट ऑफ पहले से आपकी बढ़ा दी गई थी, क्योंकि ये तीनों प्रोसेस एक साथ होने वाली थी, विभाग को पता था, इस वजह से आपकी जो पीएसटी कट ऑफ है वो ऑलरेडी बढ़ चुकी है। मतलब अब आपकी पीएसटी कट ऑफ नहीं बढ़ने वाली, ठीक है। जो फिजिकल के बाद वाली जो कट ऑफ आती है अब वो नहीं बढ़ने वाली, क्योंकि इसको जो पीएसटी का रिजल्ट आया था, फिजिकल का रिजल्ट आया था, कट ऑफ आपका निकला था, तो वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा प्लस थी। कुछ स्टेट में तो 20-20 नंबर प्लस थी पिछले साल की अपेक्षा, ठीक है। तो अब यहां पर आप देखोगे जैसे 2022 वाली, 2021 और 2024 वाली वैकेंसी, ठीक है, इनका तो आप डेटा यहां पर देख चुके हैं। हर साल कट ऑफ कितना कितना बढ़ती है, छह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत आपकी 2022 में बढ़ी थी, 2021 में 9% बढ़ी थी और 2024 में 4% कट ऑफ आपकी बढ़ने का पूरा पूरा चांसेस है। मतलब मैं आपको बता देता हूं, अगर आप जैसे यूपी से है, यूआर कैटेगरी से है, ठीक है, और जनरल एरिया से बिलोंग करते हैं और मेल है, तो यहां पर अगर आपका एक सौ उनचालीस कट ऑफ गया है तो अब आपका जो फाइनल कट ऑफ है वो एक सौ चौवालीस के करीबन ही जाने वाला है, इससे ज्यादा आपका कट ऑफ नहीं जाएगा, ठीक है। मैं एक बार आपको पूरा डिटेल वाइज कट ऑफ बता देता हूं, ठीक है। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और फ्रेंड्स अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 वाली वैकेंसी की अगर तैयारी में लगे हुए हैं तो यहां पर चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है, सब्जेक्ट वाइज रीजनिंग, मैथमेटिक्स, SAMANYA GYAN और Hindi, प्रत्येक बुक के अंदर आपको 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे विद सॉल्यूशन के साथ। और प्रत्येक बुक के अंदर आपको 2023, 2024, 2021, 2019 सभी एग्जामों के क्वेश्चन मिल जाएंगे इन बुक्स के अंदर विद सॉल्यूशन के साथ। और ये बुक आपकी अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहने वाली है, ठीक है। न्यू एग्जाम पैटर्न के ऊपर ये बुक डिजाइन की गई है। मैं एक बार आपको बुक दिखा देता हूं।
ये आप देख सकते हैं इस प्रकार की बुक है, ज्यादा बड़ी बुक नहीं है, आप आराम से पढ़ सकते हैं और इसका रिवीजन भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं अब जैसे आपको बता देता हूँ, अगर आप मैथ वाली बुक परचेज करते हैं तो इसके अंदर आपको 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ, और ये बुक आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहने वाली है। इस बुक के अंदर आपको यहाँ पर पूरे जितने भी टॉपिक है आपके मैथ के एसएससी जीडी में पूछे जाते हैं वो यहाँ पर कवर किए गए हैं और एक एक टॉपिक को बारीकी से समझाया गया है। और यहाँ पर जो सवाल है पिछले सालों के एग्जामों के अंदर पूछे गए सवाल ही आपके यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर जैसे संख्या पद्धति है तो संख्या पद्धति से रिलेटेड सारे सवाल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और अगर इनके सॉल्यूशन की बात करें तो बहुत ही बढ़िया सॉल्यूशन है अल्टरनेट मेथड के साथ, और यहां पर इनका अन्य एडिशन भी आप यहां पर देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक का लिंक दिया हुआ हूं, परचेज कीजिए और अपनी तैयारी को और भी ज्यादा यहां पर बेहतर बनाइए। तो फ्रेंड चलिए अब बात करते हैं अपनी कट ऑफ के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको स्टेट वाइज कट ऑफ बता देता हूं कि आपका किस स्टेट का कितना कितना कट ऑफ यहां पर प्लस रह सकता है। अगर बात करें जैसे यहां पर देख सकते हैं, यहां पर कुछ स्टेट है जैसे सिक्किम है, तमिलनाडु है, तेलंगाना है, त्रिपुरा है। यहाँ का कट ऑफ है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, इनका कट ऑफ आपका ज्यादा नहीं बढ़ेगा। जितना आपको पिछले साल कट ऑफ बढ़ा था उतना ही आपका सेम कट ऑफ रहने वाला है, तीन नंबर प्लस और चार नंबर प्लस, और मतलब कुछ कुछ स्टेट में तो कट ऑफ बिल्कुल भी नहीं बढ़ा है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं 2022 की कट ऑफ है, ठीक है, फिजिकल कट ऑफ थी और फाइनल कट ऑफ इतना बढ़ा था, ठीक है। अब यहां पर बात करें 2024 के अंदर तो इनकी कट ऑफ आपकी सेम रहने वाली है जैसे आपके सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, ठीक है। इसके बाद में जैसे त्रिपुरा है, यूपी है, उत्तराखंड है और वेस्ट बंगाल है। अब यहां की कट ऑफ आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा यहां पर किसकी गई है, त्रिपुरा की चौदह नंबर यहां पर प्लस आपको देखने को मिली है। तो अब यहां पर यह कट ऑफ लगभग यहां पर मैं आपको बता देता हूं प्लस छह नंबर, इससे ज्यादा कट ऑफ आपका नहीं बढ़ेगा, फाइनल कट ऑफ बता रहा हूं। और अगर यूपी की बात करें तो यूपी का नंबर प्लस छह से सात नंबर ही आपका कट ऑफ यहां पर बढ़ने का चांस है, ठीक है, इससे ज्यादा आपका कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। और जैसे उत्तराखंड है तो उत्तराखंड का लगभग तीन से चार नंबर कट ऑफ बढ़ेगा। वेस्ट बंगाल है तो लगभग यहां पर छह से सात नंबर, ठीक है, इससे ज्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। अगर बात करें झारखंड है, झारखंड है, कर्नाटक है, केरला है, लद्दाख है, ठीक है, यहाँ का कट ऑफ आप देखोगे पांच चार जीरो और तीन, इतना ही नंबर बढ़ा है। और इस बार भी आपको लगभग इतना ही प्लस देखने को मिलेगा, ज्यादा आपको फर्क देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इतना नंबर है तो आप बिल्कुल सेफ है, आप अपना आगे तैयारी जारी रख सकते हैं। इसके बाद में जैसे एमपी है, महाराष्ट्र है और इसके बाद में मणिपुर है, मेघालय है, मिजोरम है, नागालैंड है। यहाँ का कट ऑफ देखोगे तो सबसे ज्यादा आपका महाराष्ट्र का कट ऑफ बहुत ज्यादा गया है। तो अब यहाँ पर महाराष्ट्र का कट ऑफ लगभग मैं आपको बता देता हूं छह से सात नंबर, इससे ज्यादा आपका महाराष्ट्र का कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। अगर बात करें मिजोरम तो मिजोरम का आठ नंबर प्लस रहने वाला है, इससे ज्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। अगर बात करें नागालैंड का तो नागालैंड का कट ऑफ यहां पर लगभग यहां पर छह से आठ नंबर तक यहां पर कट ऑफ बढ़ सकता है। और पुडुचेरी है तो सेम कट ऑफ रहेगी। पंजाब है तो पंजाब का लगभग दस नंबर कट ऑफ प्लस रहेगा, ठीक है। राजस्थान है तो राजस्थान का लगभग सात से आठ नंबर अगर कट ऑफ है प्लस यहां पर रहने वाला है। जो अभी आपका कट ऑफ गया है इससे सात या आठ नंबर आपका कट ऑफ प्लस रहेगा, ठीक है। इसके बाद में यहां पर कुछ और भी स्टेट है जैसे अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार और आंध्र प्रदेश है, तो यहाँ का कट ऑफ फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना कितना है, तो सेम कट ऑफ रहने वाला है, जितना पिछले साल बढ़ा था उतना ही अब बढ़ने वाला है, ठीक है। तो ये जो आप फर्क देख रहे हैं इसमें थोड़ा बहुत आप कम कर लीजिए। जैसे दिल्ली है तो दिल्ली के अंदर जैसे प्लस तीन रही है तो इस बार लगभग थोड़ा सा दिल्ली का बढ़ेगा, लगभग दिल्ली वाला पांच से छह नंबर आपका कट ऑफ प्लस रहने वाला है। अगर बात करें झारखंड तो जम्मू कश्मीर का, तो जम्मू कश्मीर का पहले प्लस तेरह था, तो अब यहाँ पर जम्मू कश्मीर का यहाँ पर कितना रहने वाला है, लगभग आठ नंबर प्लस रहने वाला है, ठीक है। तो ये थी आपकी कट ऑफ। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको एक मोटा मोटा अंदाजा बता देता हूं कि अगर आपका Hindi स्टेट से है तो आपका कितना कट ऑफ रह सकता है और अगर नॉन Hindi स्टेट से है तो आपका कितना नंबर रह सकता है, ठीक है। मैं सारी डिटेल आपको बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर जब नोटिफिकेशन आने के बाद में आपकी तीनों प्रोसेस एक साथ होगी, तो यहाँ पर अगर आप Hindi स्टेट से हैं, Hindi स्टेट से हैं तो अगर आपका लगभग कट ऑफ से छह से सात नंबर अगर प्लस है, छह से सात नंबर प्लस है तो आप बढ़िया है, आप सेफ है, ठीक है। अगर आप नॉन Hindi स्टेट से हैं तो आपका लगभग चार से पांच नंबर प्लस ये कट ऑफ आपका रहने वाला है, इससे ज्यादा आपका कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। जितनी भी आपकी कट ऑफ गई है इतना इतना आप प्लस कर लीजिए। अब फ्रेंड्स आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, आप कौन से स्टेट से है, आपका क्या एरिया है, आपकी क्या कैटेगरी है, सारा कुछ बताइए। और आपको ये भी बताना है कि सर मेरा इतना नंबर प्लस है, ठीक है। मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, आप मेरे पुराने वीडियो पे जाके देख सकते हैं, मैंने प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दिया है, ठीक है। इसके बाद में एक नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा जिसके अंदर आप सभी को पता है आपकी तीनों प्रोसेस एक साथ होने वाली है, तो इनके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होगा उसका मैं एक वीडियो लेकर आऊंगा, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा, आपको पूरी मदद मिलने वाली है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।